इस वक्त की बड़ी खबर नई दिल्ली से आ रही है जा निर्भिया गैंग रेप केस के चारों दोशियों का नया डेट वारेंट कोट ने जारी कर दिया है चारों दोशियों को अब एक फरवरी सुबह 6 बजे फासी पर लटकाया जाएगा अब निर्भिया के गुनागारों की जिंद्गी सिर्फ 350 घंटे की ही बची है इससे पहले मामले में दोशिय मुकेश की दया याचिका को रास्ट्र पती रामनाथ कोविन ने खारिस कर दिया आपको बता दे कि पहले पटियाला हाउस कोट ने चारों दोशियों को 22 जनवरी सुबह 7 बजे फासी पर लटकाने की तारिक तैह की थी लेकिन इसके बाद दोशिय मुकेश शिंग ने रास्ट्र पती के समक्ष अपनी याचिका लगा दी थी रास्ट्र पती रामनात कोविन द्वारा निर्भिया के दोशिय मुकेश सिंग की दयायाचिका खारिज होने के बाद कोट ने नया डेट वरेंट जारी होने के बाद निर्भिया की मा आशा देवी ने कहा कि जब तक दोशियों को फासी पर नहीं लटका दिया जाता है तब वदिकार देखा जा रहा है हमारा मानवदिकार कोई नहीं देख रहा शुकरवार को रास्ट्र पती रामनात कोविद ने निर्भ्या कांड के दोशी मुकेश की दयायाची का खारिष कर दी थी गुरुवार रात ग्रेह मंतराले ने रास्ट्रेपती कोविद के पास दयायाचिका की फाइल वेजी थी और उसे खारिश करने की सिफारिश की थी अदालत निर्भिया के चारों दोश्यों को फासी की सजा पहले ही सुना चुका है आपको बता दे कि 16 दिसंवर 2012 को निर्भिया कांड ने पूरे देश को हिला कर रख दिया था 23 वर्षे निर्भिया के साथ चलती बस में गैंगरेप किया गया था और उसके बूरी तरह से पिचाई की गई थी बात में अस्पताल में निर्भिया ने दम तोड़ दिया था इसके बाद दिल्ली पुलिस ने मामले में 6 लोगों को गिरफतार किया था जिन में से एक नाबालिक था नाबालिक को किशोर अदालत के समक्ष परस्तूत किया गया जबकि राम सिंग ने तिहाड जेल में फासी लगा कर खुदखुशी कर ली थी इसके अलावा बाकी चार दोश्यों को फासी की सजा सुनाई गई है चुनावी मुद्दा बना कर राजनीती करना चाह रहे हैं ये तो पिछले दिनों दो दिनों में आपने देखी लिया सिद्ध हो गया उनके पास और कोई मुद्दे नहीं है निर्भया के मुद्दे को लेकर चुनाऊ लड़े जा रहे हैं अगे हमें जेल से डाकुमेंट जैसे मिलेंगे हम उसके बाद क्यूरेटिव पेटिशन और जो भी आगे का प्रोसेज हो कि इसमें किसी एक क्यूरेटिव मर्सी पेटिशन के डिस्मिस होने से इसलिए वर्क नहीं पड़ता हमारी ग्राउंड अलग है घटना के दिन अक्ष नावालित घटना के दिन और जब हमाडो अपशन हक पास पवं की दी साइड होनी है और उसके बाद तीनों की मरसी पेटिशन फाइल हो नहीं है क्योंकि आज भी कोट में उनको अर्निंग नहीं करी गई आकि नहीं वो तीनों एक अठे मरसी करे या जो भी करना है करे क्योंकि उनके वोकिल तो अलग-अलग हाई कोट में सुप्रीम कोट में केस कर रहे हैं तो तो इसमरे डिशंठाँ अरद प्रक्रा नीयुश्टम। मुझे से कोई मतलब नहीं हमारी बेटी की साथ साल पहले हत्या हुई थी उसके सथ क्राइम हुआ था मैं ने उसके लिए आवाज उठाई थी उसक्राइम के खिलाफ वाज उठाई थी और आगे भी उठाऊंगी लेकिन राजणिक्तिक पार्टिय एक दूसरे पर आरोफ प्रत्यारोफ मड़ रही है केंडर सरकार हो राजजर सरकार हो और उसके बाद अब एक बार से आपका भी नाम आगया क्या आप कॉंग्रेस में चामिल हो रहे हैं मुझसे बूसर कोई ले ना देना मेरे मेरे बेटी के साथ क्राइम हुआ साथ साल मेरी बेटी चली गए मुझे इंसाब चाहिए बाकी और किसी से मतलब नेके बाद अब निरासा हो रही है कि जिस तरह से हमें साथ साल से तारीक पर तारीक मिल रही थी आज उसी तरह डेट बदल के दूसरी डेट मिल गई तो मुझे तसलिम नराशा हो रही है बिलकुल निराशा हो रही है किसे कोट से सरकार से अरोपियों से कोट से भी सरकार से भी अपने पूरा सीस्टम से ही आशा जी आप लगातार गुहार लगातार रो भी रही है लेकिन आपको नहीं लग रहा है कि किसी का दिल नहीं पसीज रहा है आपने कहा था कि सरकार को एक नजीर पेश करना चाहिए और उसके बाव जाता है कि फैसला और कानून इमोशनल नहीं देखा जाता है तो मैं यही कहना चाहती हूँ कि हमारे रोने से आई एमोशनल से आप मत लीजिए मत लेना देना करिए लेकि जो कराइम हुआ है कराइम को देखिए और अपने कानून की तहार मुजिर्मों को फासी द तो उसको फासी होगी तो आप उस रेयर देरेयर केस निर्भया से जादा कुछ भी नहीं हो सकता तो आप अगर उनको फासी दिये है वो मुजिर्म है तो जल से जल उनको फासी दीजाए है J.B.D. Banquets लाए है Incredible Marriage Palace Rajgarana and the finest banquet hall Jyoti Garden World-class catering, century air condition, lush green lawns, state-of-the-art lightning A perfect venue for wedding, launching and parties Rajgarana and Jyoti Garden A J.B.D. Banquets Enterprise